आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies and nature's treasure में आपका स्वागत है। मित्रों, आज तेजपत्र की बात करेंगे। आप लोग तेजपत्र को जानते होंगे, मसाले के रूप में आप इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कुछ लोगों की भ्रांति भी होती है। तेजपत्र Cinnamomum tamala होता है और कुछ लोग दालचीनी को और तेजपत्र को एक ही समझते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। तेजपत्र Cinnamomum tamala है और दालचीनी सिनामन जलेनिकम है। दोनों Lauraceae फैमिली के होते हैं और थोड़े-थोड़े घटक इनके अलग अलग होते हैं, लेकिन गुण काफ़ी हद तक सेम होते हैं। जो Cinnamomum tamala होता है, इसके अंदर यूजिनॉल, सिनामल्डिहाइड, लीनालोल और बीटा कैरियोफाइलिन पाया जाता है। इसकी जो छाल देख रहे हैं, इसकी जो छाल है, इस छाल का भी काफ़ी इस्तेमाल किया जाता है। इस छाल का महीन चूर्ण बनाकर उसमें आप शहद मिला कर लेंगे तो अनीमिया की किसी भी प्रकार की समस्या को यह दूर करता है। दालचीनी का भी इस्तेमाल अनीमिया के लिए किया जाता है। इसके अलावा यह anticoagulant का कार्य करता है, नेचुरल ब्लड थिनर का कार्य करता है और कहीं अगर क्लॉट हो गया हो तो fibrinolytic का कार्य भी ये करता है। antithrombotic एक्टिविटी इसके अंदर पाई जाती है। साथियों, digestive सिस्टम की समस्या हो, चाहे Respiratory system की समस्या हो, चाहे circulatory system की समस्या हो, इन सब में ये बहुत अच्छा कार्य करता है। कई बार acidity बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, acidity के निवारण के लिए, भूख ना लग रही हो भूख बढ़ाने के लिए, Respiratory system में Bronchitis की समस्या हो तो Bronchitis के लिए इसका इस्तेमाल करना चाहिए, Cough को निकालने के लिए इस्तेमाल करना चाहिए और circulatory system को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, हार्ट को बल देने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा यह गैस्ट्रो प्रोटेक्टिव भी है, cytoprotective भी है। क्या होता है, Helicobacter_pylori का जब इन्फेक्शन पेट के अंदर होता है तो अल्सर की समस्या हो जाती है और अगर सही समय पे इसका निराकरण ना किया जाए तो कैंसर तक भी यह कॉज कर सकता है। आप जो प्लांट देख रहे हैं, इसके जो लीव्स हम इस्तेमाल करते हैं, इसको तेजपत्र कहते हैं। इसमें अभी फ्रेगरेंस बहुत कम होती है, लेकिन क्योरिंग के बाद फ्रेगरेंस इसमें काफ़ी डेवलप हो जाती है। क्योरिंग क्या होता है, जब हम इनको सीड ड्राइंग करते हैं तो इनके अंदर मेटाबॉलिक कुछ चेंजेस होते हैं और इनकी फ्रेगरेंस बढ़ जाती है। इसको सीडिंग कहा गया है। आप जिस अवस्था में देख रहे हैं, इसके सीड्स आप देख पा रहे होंगे, लेकिन अगर आपको तेजपत्र को हार्वेस्ट करना है तो हमें सीड आने से पहले हार्वेस्ट कर लेना चाहिए।
यह जो एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं फिर पत्र में कम हो जाते हैं और जो इसका सीड डेवलपमेंट में मेटाबोलाइट लॉस हो जाता है। तो अगर आपको अच्छी गुणवत्ता के तेजपत्र चाहिए तो आपको सीड आने से पहले इनको हार्वेस्ट करके सीड ड्राइंग करनी चाहिए। इसी को क्योरिंग भी कहते हैं। इसी के अंदर ज़्यादा मेटाबोलाइट पाए जाते हैं। साथियों, ये Carminative का कार्य भी करता है। कई बार जब अपथ्य सामान आप लोग खाद्य पदार्थ का बनाते हैं तो उस समय भी इसके पत्र डाले जाते हैं ताकि इजीली ये बॉडी में डाइजेस्ट हो जाए। इम्यूनोमोडुलेटर का भी कार्य करते हैं। इसके अलावा antiviral, antifungal, antibacterial, antimicrobial activity इसके पत्र के डिकॉक्शन में होती है और हमारी विभिन्न प्रकार के जो होने वाले डिसऑर्डर्स हैं उसमें ये बहुत अच्छा कार्य करता है। स्किन पे अगर कोई प्रॉब्लम है तो इसका डिकॉक्शन बना के आप लोग स्नान भी कर सकते हैं। यूजिनॉल, आइसोयूजिनॉल, सिनामल्डिहाइड, ये ऐसे कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं जो न केवल बॉडी की इम्यूनिटी बढ़ाने में बल्कि नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट, antiseptic का कार्य भी करते हैं। आशा करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। इस जानकारी को अपने मित्रों, साथियों के साथ ज़रूर साझा कीजिए और इन्हीं बातों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। आप सभी का धन्यवाद। प्रणाम, नमस्कार।